हेलो दोस्तों, मैं हूं संतोष निगम और मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है back benchers of stocks. चलिए गाइस, शुरुआत करेंगे आज के वीडियो को। कल जो भी हम लोगों ने लेवल डिस्कस किए थे Nifty एंड Bank nifty के, उसके analysis के साथ में शुरुआत करते हैं Bank nifty के साथ में। गाइस, कल जैसे हम लोगों ने एक्सपेक्टेशन किया था, हम लोग को एक गैप डाउन ओपनिंग जो है वो देखने को मिला था एंड then sharp fall जो है वो देखने को मिला था। 38,931 का लेवल 4 हम लोगों ने कल डिस्कस किया था और मैं अपने हर वीडियो में आप लोग के साथ में डिस्कस करता हूं कि ये जो आखिरी लेवल्स होते हैं ये अपने आप में एक स्ट्रॉन्ग रिवर्सल लेवल्स होते हैं। एग्जैक्टली इन्हीं रिवर्सल लेवल से जो है आज हम लोग को पहली बार और दूसरी बार, दो बार यहाँ से रिवर्सल मिले थे। दूसरी बार जो हम लोग को रैली देखने को मिली थी, बहुत ही शार्प रैली जो यहाँ पे देखने को मिली थी। सीई में बहुत ही अच्छे खासी ट्रेड जो है आज के दिन में हम लोगों की बनी थी। मैंने 39,000 की सीई ट्रेड करवाई थी अपने प्रीमियम ग्रुप में, जिसमें हम लोग को बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट जो है वो देखने को मिल रहा है। अगर Nifty के बारे में बात करेंगे तो Nifty में 17,350 का लेवल मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किया था। आज पूरा दो दिन इसने इस लेवल्स को टेस्ट किया था, लेकिन कोई भी breakout हम लोग को इस लेवल के ऊपर नहीं मिल पाया था। और अगर हम लोग बात करेंगे सेल साइड में तो हम लोगों को लेवल 2 जो है वो दे करके गया था, जो हम लोगों ने कल के दिन में डिस्कस किया था। अगर से बात करेंगे मेरे प्रीमियम ग्रुप के सर्विसेज के बारे में, तो कुछ आज के दिन में अच्छी स्टॉक्स हम लोग को देखने को मिली थी जो आपके सामने है, जो कि आज के दिन के चार्ट ट्रेडिंग के लिए बहुत ही अच्छी खासी, अगर से आप लोग सीखने में कुछ भी इंटरेस्ट रखते थे, क्योंकि इनमें एक अच्छा सा वॉल्यूम जो है वो आज के दिन में एंटर हो चुका था। अगर से बात करेंगे जो भी 3 breakout स्टॉक्स मैं डेली बेसिस पे आप लोग के साथ में डिस्कस करता हूँ अपने हर यूट्यूब के वीडियो में, उसके साथ में तो 306 एपिसोड्स तक कोई भी स्टॉप लॉस हिट नहीं है, 99% की एक्यूरेसी बरकरार है। 14,900 का प्रॉफिट आज के दिन का है, जो मैं आप लोग के साथ में एक दिन एडवांस में कॉल्स डिस्कस किया था। उसके सारे स्क्रिप्ट जो है वो आप लोगों की जानकारी के लिए यहाँ पे दे करके गए हुए हैं। सेम इमेज में जो है Instagram पे भी डेली बेसिस पे जो है पोस्ट करते रहता हूँ। आइए थोड़ा सा चेक कर लेंगे कि कहाँ पे एंट्रीज बन सकती थी इन स्टॉक की जो हम लोगों ने डिस्कस किए थे। सो पहली स्टॉक हम लोगों ने डिस्कस की थी वो थी बजाज ऑटो की। यहाँ से एकदम पिन पॉइंट 3605 के ऊपर बाई की इसने एंट्री दी थी। शार्प हम लोगों ने जो लेवल 3 डिस्कस किया था वो हम लोग को यहाँ पे मिल चुका है। हीरो मोटो आज के दिन की दूसरी breakout स्टॉक थी, जो कल मैंने आप लोगों से क्लियरली कहा था कि ये थोड़ी सी मुझे बियरिश लग रही है। सो पहली कैंडल हम लोग को बहुत लंबी चौड़ी मिली थी, तो हमारे पास में एक प्राइस एक्शन का जो सेटअप है वो यहाँ पे बन गया था। तो एकदम टॉप पे ही आप लोग इसको सेल कर सकते थे या फिर पी में एंट्री लिया जा सकता था। लेकिन अगर से आप एक बिगिनर हैं, आप नहीं जानते हैं, तो यहाँ से नीचे ट्रेंड लाइन breakout और हमारा मैजिकल लेवल जो कल हम लोगों ने डिस्कस किया था, यहाँ पे एंट्री बनी थी। पी में एक अच्छा खासा प्रॉफिट जो हम लोगों को यहाँ पे हीरो मोटो की मिल चुका है। अगर से बात करेंगे तीसरी breakout स्टॉक के बारे में आज के दिन की, तो वो थी HDFC AMC की। HDFC AMC में हम लोगों को यहाँ से लेवल 2 तक का एक अच्छा सा प्रॉफिट जो है वो देकर के चला गया।
हालांकि यहाँ पे कोई इंट्राडे का टाइमिंग था नहीं, लेकिन फिर भी हम लोगों को यहाँ पे और एक एंट्री मिली थी और इसने क्लोजिंग जो है वो दी है हमारे लेवल 1 के ऊपर और इस सपोर्ट के ऊपर भी। सो BTST के लिए इसे यहाँ पे बाई किया जा सकता था। जो लोग प्राइस एक्शन जो है वो नहीं जानते, इनके लिए फिर यहाँ पे कोई भी एंट्री नहीं बनी थी इंट्राडे के साथ में। सो गाइस 306 एपिसोड्स तक 99% की जो भी एक्यूरेसी मैं अपने हर यूट्यूब के वीडियो में आप लोग के साथ में डिस्कस करता हूँ वो आज भी बरकरार है। मेरी कोशिश रहेगी 365 एपिसोड जो है वो ऐसे ही बनाओ। सो अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना telegram का लिंक जो है वो दे करके रखा हुआ है। लाइव मार्केट के अपडेट्स के लिए आप लोग मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ गाइज, अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिएगा। और एक चीज़ गाइज, अगर से आप लोग मेरी प्रीमियम सर्विसेज को फ्री ऑफ कॉस्ट में पाना चाहते हैं, अगर से आप लोगों ने नहीं देखी है मेरी एक्यूरेसी तो एक बार यूट्यूब को स्क्रॉल करके देख लीजिए और telegram को भी स्क्रॉल करके देख लीजिए। मेरी प्लैटिनम प्रीमियम सर्विसेज जो कि स्पेशलाइज्ड है Nifty and bank Nifty index options पे, इसे आप लोग कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट में जो है वो पा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अकाउंट ओपनिंग का आप लोग को एक नया डीमैट अकाउंट जो है वो ओपन करना होगा मेरे दिए गए लिंक थ्रू, और आप लोग मेरी प्रीमियम सर्विसेज को जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट में एंजॉय कर सकते हैं। प्रॉपर टारगेट, स्टॉप लॉस, सारी चीज़ें मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों के साथ में जो है वो शेयर करते रहता हूँ। एक्यूरेसी आप लोग मेरे telegram के ग्रुप पे भी जाकर के चेक करते हैं। ये सर्विस आप लोग कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। ऑब्वियसली चीज़ है गाइज, आप लोग को सेम अकाउंट पे ट्रेड करना होगा। बाकी लोगों की तरह एक महीना प्रीमियम सर्विस फ्री, 2 महीना, 3 महीना, 6 महीना, ऐसा कोई भी कैपिंग लगा करके हम लोगों ने नहीं रखा हुआ है। कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है लाइफ टाइम के लिए। कंडीशन सिर्फ एक है, ऑब्वियसली आप लोग को सेम अकाउंट पे ही ट्रेड करना होगा। बहुत सारे गाइज लोगों के साथ में प्रॉब्लम ये होती है कि 2000 5000 का प्रीमियम जो है या फिर फंड्स के साथ में वो ट्रेडिंग करने की कोशिश करते हैं। सो मेरे साथ में मैं ट्रेड करता हूँ at the money strike prices पे और in the money strike prices पे। सो बिफोर अकाउंट ओपन कर ले आप मेरी लिंक थ्रू, उससे पहले आप लोग को एक चीज़ समझनी होगी कि मेरी कोई भी प्रीमियम सर्विसेज जो है, चाहे वो पेड हो चाहे वो जो आप लोगों को यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूँ, किसी को भी ज्वाइन करने से पहले मिनिमम 15,000 रुपीज़ का कैपिंग है। 15,000 रुपये के ऊपर ही आप लोगों का कैपिटल होना चाहिए। 15,000 के नीचे अगर है तो मैं अपनी प्रीमियम सर्विसेज जो है वो नहीं ऑफर करता हूं, क्योंकि मैं एट the money और इन the money पे मोस्टली जो है वो ट्रेड कराता हूं। सो बस एक छोटा सा लॉजिक है, जो भी एग्री करता है फ्री ऑफ कॉस्ट में मेरे प्रीमियम सर्विसेज को ज्वाइन करना चाहता है, लिंक जो है मास्टर ट्रस्ट कैपिटल का और Alice Blue का, दोनों का अकाउंट ओपनिंग का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे करके रखा हुआ है। फटाफट से अकाउंट जो है वो ओपन कर लीजिए और telegram पे या फिर व्हाट्सएप पे टीम को मैसेज कीजिए, वो लोग आप लोगों को जो है यहाँ पे ग्रुप में जो है हमारा जो प्रीमियम ग्रुप है वहाँ पे ऐड कर देंगे। कल के दिन की जो पहली इंट्राडे breakout स्टॉक हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं वो रहेगी कोफोर्ज की। एंड ऑफ the day देख लीजिए, एक अच्छा सा वॉल्यूम हम लोग को यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ पे स्टॉक ने जो है वो सपोर्ट क्रिएट करके रखा हुआ है एंड सपोर्ट से हम लोग को एक बाउंस बैक मिला है।
3608 के ऊपर ये स्टॉक बुलिश हो जाएगा। 618, 630 और 652 के लेवल्स अपसाइड में फॉलो कर सकता है। तो 590 के नीचे ये स्टॉक बियरिश है या फिर इसका ये स्टॉप लॉस भी है। अगर से ये बियरिश एक्टिवेशन दे देता है तो 580 के नीचे ये स्टॉक वीक है। 567, 546 सेल साइड के हमारे लेवल्स रहेंगे। 3608 अगर सेल साइड में जाते तो हमारा स्टॉप लॉस होने वाला है। कल के दिन की दूसरी गेम चेंजर स्टॉक जो है वो हम लोग डिस्कस करेंगे, वो रहेगी रिलायंस की। सो रिलायंस में देख लीजिए एंड ऑफ the day का अच्छा सा वॉल्यूम आ चुका है, लेकिन स्टॉक ने कोई भी मोमेंटम नहीं दिया है। अब स्टॉक में मोमेंटम नहीं दिया है, लेकिन नीचे के साइड से जो प्राइस एक्शन का ट्रेंड लाइन आ रहा था इससे इसने ज़रूर breakout जो है वो दिया है। 435 के नीचे रिलायंस वीक रहेगा। 2416, 2405, 2391 डाउन साइड के लेवल्स रहेंगे, तो 2436 हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस होने वाला है। इसके बाद में हम लोग चेक करेंगे अब जो इसके अपसाइड के लेवल्स है वो अगर से इन केस यहाँ पे ये फेक breakout कंसिडर हो जाता है एंड यहाँ से अगर रिटर्न अपसाइड में आ जाता है तो 2436, 2445, 2458 और 2476 हमारे यहाँ पे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। तो 2425 हमारा बाई साइड का एसएल रहेगा अगर से बाई साइड में हम लोग को कोई भी एंट्री आ जाती है तो। इसके बाद में चेक करेंगे कल के दिन की तीसरी breakout स्टॉक जो रहेगी एस्कॉर्ट्स की, जिसमें एक अच्छा सा volume end of the day आ चुका है। स्टॉक में उस टाइप का कोई भी बड़ा मोमेंटम हम लोग को यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। इधर किसी भी साइड में जो breakout मिलेगा एक अच्छा ट्रेंड इस स्टॉक में देखने को मिल जाएगा। 2126 के नीचे स्टॉक बियरिश है। 2119, 2108 और 2090 डाउन साइड के लेवल्स है, तो 2137 हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस होने वाला है। इन केस अगर ये नीचे नहीं आता है तो 2137 के ऊपर स्टॉक बुलिश हो जाएगा। 144, 156, 172 हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे, तो 2126 यहाँ पे हम लोगों का स्टॉप लॉस होने वाला है।
तो दोस्तों जब भी आप लोग मेरे लेवल्स के साथ में ट्रेड करते हैं तो कुछ चीज़ें जो हैं वो आप लोग को समझ के लेनी है। जैसे कि उसमें से पहले चीज़ ये है कि अगर से ये हम लोगों का बाई अबव का लेवल है तो कोई भी 5 मिनट टाइम फ्रेम की जो कैंडल है वो इसके ऊपर क्लोज होनी चाहिए। जब अगली कैंडल जो है वो इसका हाई ब्रेक करेगी तो तब हम लोग यहाँ पे अपनी एंट्री जो है वो मैनुअली ले लेंगे, ना कि ऐसे लेवल्स पे हम लोग अपने ऑर्डर्स को या फिर इन नंबर्स पे हम लोग अपने ऑर्डर्स को जो है वो पहले से लगा करके रखेंगे, क्योंकि मैजिकल लेवल्स के साथ में प्राइस एक्शन का सेटअप होना जो है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। साथ में अगर ये हम लोगों का अगर स्टॉप लॉस का लेवल है तो कोई भी 5 मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल हमारे लेवल्स के नीचे क्लोज होनी चाहिए। जब अगली कैंडल इसका लो ब्रेक करेगी तो मैनुअली हम लोग अपने ऑर्डर्स को जो है वो ट्रिगर करने वाले हैं। साथ में दोस्तों जो भी 3 breakout स्टॉक्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं, सारे के सारे स्टॉक्स फ्यूचर एंड ऑप्शन में लिस्टेड स्टॉक्स है।
इसका मतलब ये है कि आप लोग इनके फ्यूचर्स को या फिर इनके ऑप्शंस को अपने रडार पे रख सकते हैं। इसका मतलब ये है कि आप लोग इनके फ्यूचर्स और इनके ऑप्शंस को भी अपने रडार पे रख सकते हैं। अगर आप लोग ऑप्शंस को सिलेक्ट कर रहे हैं तो एक चीज़ पे आप लोग को ध्यान देना है कि जो भी स्ट्राइक प्राइस आप लोग सिलेक्ट करोगे वो या तो इन the money होनी चाहिए या तो एट the money होनी चाहिए, क्योंकि आउट the money पे ट्रेड करने के सेटअप्स और लॉजिक जो होता है बहुत ज़्यादा डिफरेंट होते हैं, उसका डेल्टा भी बहुत कम होता है। सो बीइंग बिगिनर आप लोग को ये गलती जो है वो नहीं करनी चाहिए। साथ में जो भी Nifty एंड Bank nifty के लेवल्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं, सारे के सारे फ्यूचर के चार्ट पे डिस्कस करते हैं। फ्यूचर पे क्यों डिस्कस करते हैं, इसका मेन मीनिंग यही है, इसका रीज़न मेन यही है कि जैसे कि आप लोगों ने देखा रहेगा मैं अपने हर वीडियो में आप लोग को वॉल्यूम दिखाते रहता हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग जब भी Nifty Bank nifty पे breakout ट्रेड्स करें तो आप लोग वॉल्यूम का ज़रूर ध्यान रखें कि जब breakout हो रहा है तब वॉल्यूम है कि नहीं है उसमें। और साथ में दोस्तों जो भी आप लोग इंडिकेटर्स यूज़ करते हैं वो ज़्यादा effectively compare to spot future में बहुत ज़्यादा इफेक्टिवली चलते हैं। तो डेफिनेटली आप लोगों को यहाँ पे आपके ट्रेडिंग में जो है इन सारी चीज़ों से बहुत ज़्यादा हेल्प जो है वो होने वाली है। साथ में जो भी लेवल्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं, अगर आप लोग इन्हें लिख करके रख रहे हैं तो कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है गाइज। इसे आप लोग को लिख करके नहीं रखना है, अपने चार्ट्स पे इन्हें ऐड कर देना है ताकि लाइव मार्केट आवर्स में जब कभी भी प्राइस एक्शन का सेटअप हम लोग के मैजिकल लेवल्स के साथ में बने तो प्राइस एक्शन को कैच करने में आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत जो है वो नहीं होनी चाहिए।
इसके बाद में गाइज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कल के दिन के Nifty एंड Bank nifty के मेरे मैजिकल लेवल्स। इससे पहले एक बार कल के दिन का Prediction जो है वो चेक कर लेते हैं। सो गाइज आज के दिन की अगर हम लोग बात करेंगे तो हम लोगों को यहाँ से एक रिजेक्शन मिला था, रिजेक्शन जो हम लोगों ने प्रेडिक्ट करके रखा हुआ था, यानी एक फॉल भी हम लोग को अच्छा खासा आ रहा था और इसको तुरंत में कोई सपोर्ट जो है वो भी यहाँ पे क्रिएट नहीं हो गया था, लेकिन हम लोग को यहाँ पे एक ट्रैपिंग कैंडल जो है मिल चुकी है। हालांकि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस भी है, लेकिन इंट्राडे में बहुत सारे लोगों के स्टॉप लॉसेस जो है वो इसने ज़रूर ले चुके होंगे। सो यहाँ से मेरा व्यू जो है वो अभी भी चेंज नहीं हो रहा है, डिपेंड करेगा कल हम लोग को ओपनिंग किस टाइप का मिल जाता है। अगर रेजिस्टेंस के ऊपर अगर मिल जाता है तो इंट्राडे में हो सकता है Nifty एंड Bank nifty जो है वो बुलिश हो जाए, लेकिन बुलिश साइड का मेरा इतना कॉन्फिडेंस नहीं है। सो मैं ऑब्वियसली अपनी हाफ क्वान्टिटीज़ के साथ में ट्रेड करना यहाँ पे पसंद करूँगा। 17,347 के ऊपर Nifty का फ्यूचर बुलिश हो जाएगा। 404, 482, 567 और 724 हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। तो 17,300 के नीचे Nifty का फ्यूचर जो है वो वीक रहेगा। 17,243, 17,171, 17,100 और 17,011 हमारे यहाँ पे डाउन साइड के लेवल्स होने वाले हैं फ्यूचर में। अगर से हम लोग बात करेंगे यहाँ पे Bank nifty के पैटर्न्स के बारे में तो सिमिलर टाइप का पैटर्न हम लोग को Bank nifty में भी देखने को मिल रहा है, जबकि एक इवनिंग स्टार पैटर्न जो है वो यहाँ पे हो सकता था लेकिन वो हुआ नहीं। अचानक से यहाँ से हम लोग को एक ग्रीन कैंडल जो वो मिल गई। अब अगर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बारे में बात करेंगे तो वैसे भी मार्केट अपनी एक साइडवेज की रेंज में आकर के रुका हुआ है। सो अगर आप लोग 15 मिनट एक आवरली टाइम फ्रेम पे अगर डाल देंगे तो आपको कई सारे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जो है वो यहाँ पे दिखाई देंगे। सो यहाँ पे दिखाया जा सकता है कोई भी सपोर्ट, लेकिन जिस टाइप का मार्केट ने कल रिजेक्शन दिया था उस टाइप से आज एक सडन रिवर्सल जो है मार्केट में वो ऑब्वियसली किसी को भी यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं होगा। लेकिन चलिए अगर हमारे पास में कुछ आ गया है तो वैसे भी हम लोग ओवरनाइट पोजीशंस को जो है वो कैरी फॉरवर्ड करके नहीं चल रहे हैं, तो हम लोग यहाँ पे कल के लेवल जो है वो डिस्कस करेंगे। कल के दिन के इंट्राडे के लेवल्स 39,300 के ऊपर Bank nifty का फ्यूचर जो है वो बुलिश होने वाला है। 393, 511, 663 और 801 हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। तो 39,200 के नीचे Bank nifty का फ्यूचर वीक रहेगा। 39,081, 38,935, 38,768 और 38,642 हमारे यहाँ पे डाउन साइड के लेवल्स होने वाले हैं। सो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किए मेरे बेहतरीन तीनों breakout स्टॉक्स जिसकी एक्यूरेसी 306 एपिसोड्स तक 99% की चल रही है। हम लोगों ने उनके लॉजिक्स को समझा है, हम लोगों ने उनके एंट्री, एसएल और टारगेट्स को समझा है। साथ ही हम लोगों ने डिस्कस किया है कल के दिन के मेरे मैजिकल लेवल्स, कल के दिन के प्रेडिक्शन के साथ में। सो अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना telegram का लिंक दिया हुआ है लाइव मार्केट के अपडेट्स के लिए, आप लोग मुझे telegram पे भी फॉलो कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ गाइज, अगर वीडियो को आप लोगों ने अभी तक लाइक और कमेंट नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much.